हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आप सभी को कहा था कि JSSC JE का जो एक टॉपिक है मैकेनिकल जनरल इंजीनियरिंग के जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एक टॉपिक है BOILER, मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो में आपको BOILER के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जिससे कि आपका एग्जाम में जो सवाल है वो हिट होने लगेगा, बनने लगेगा। और इसके बाद मैं आपको उसका एमसीक्यू भी करा दूंगा, ताकि आपका कोई भी जो डाउट है सब क्लियर हो जाए। तो चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड देखिए, चैप्टर का नाम है steam boiler एंड इंजन। तो देखिए BOILER, BOILER क्या होता है? It is a closed vessel, मतलब बर्तन है जो क्लोज्ड है, in which water is heated to convert into steam, मतलब जिसमें कि वाटर को हीट किया जाता है ताकि वो स्टीम में कन्वर्ट हो सके। जनरली जो इसका जो बॉडी होता है क्लोज लुक, क्लोज्ड वेजल का, वो स्टील से बना होता है। देखिए आई बी आर का फुल फॉर्म होता है इंडियन BOILER रेगुलेशन। इनके अकॉर्डिंग जो वॉल्यूम जो है BOILER का मस्ट बी ग्रेटर देन होना चाहिए बाईस पॉइंट सात पाँच लीटर से, और प्रेशर जो होना चाहिए उसमें दो बार से हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, तभी वो BOILER कहलाएगा, अन्यथा दूसरा चीज़ कहला जाएगा। तो इस ये, ये है फ्रेंड BOILER का इंट्रोडक्शन। इसके बाद देखिए इसका classification से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए classification में क्या है, classification ऑफ BOILER दो तरह के दो तरह के हैं फ्रेंड। सबसे पहले फायर ट्यूब BOILER और water tube boiler. Fire tube boiler का जो इफिशियंसी होता है वो पचहत्तर परसेंट के आसपास होता है, और जो वाटर ट्यूब BOILER का होता है वो नाइन्टी परसेंट के आसपास होता है। तो कहीं ना कहीं water tube boiler fire tube boiler से बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अब देखिए ये फायर ट्यूब BOILER और वाटर ट्यूब BOILER क्यों बोला जाता है, तो देखिए अगर जो ट्यूब होता है उसमें अगर ट्यूब के अंदर फायर है तो वो हो गया फायर ट्यूब BOILER. अगर ट्यूब के अंदर वाटर है और जो फायर है वो बाहर से दिया जा रहा है तो उसको बोलेंगे हम लोग वाटर ट्यूब BOILER. इसके बाद देखिए फ्रेंड, फायर ट्यूब BOILER का बहुत सारा एग्जाम्पल है और उसी तरह वाटर ट्यूब BOILER का एग्जाम्पल है। एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि BOILER का नाम दे दिया जाता है, ये किस टाइप का BOILER है, water tube boiler, fire tube boiler, ऐसा करके पूछ दिया जाता है। तो देखिए फायर ट्यूब BOILER में आपको एक सिंपल ट्रिक याद रखना है। अगर आपको कोका, को या का कहीं पे दिखे तो वो फायर ट्यूब BOILER हो जाएगा। और एक, एक ऑप, जैसे कि यहाँ पे फ्रेंड वाटर ट्यूब BOILER में बीब कॉक एंड कॉयल कॉक्स है, इसको छोड़ के ये एक्सेप्शन है, इसको छोड़ के बाकी जितना भी को या का आएगा किसी भी मतलब वर्ड में, वो समझिए फायर ट्यूब BOILER हो जाएगा। एक ट्रिक के मतलब ट्रिक समझ लीजिए इसको। इसके बाद देखिए चलिए देखते हैं फायर ट्यूब BOILER का क्या क्या एग्जाम्पल है।
तो देखिए सबसे पहला एग्जाम्पल है कोकरन, इसको वर्टिकल मल्टी ट्यूब ट्यूबलर BOILER भी बोलते हैं। दूसरे में है लंकाशायर, देखिए इसमें को आ रहा है। इसके बाद लंकाशायर में का आ रहा है। इसके बाद देखिए लोको में को आ रहा है, लोकोमोटिव। ये लोकोमोटिव फ्रेंड BOILER ऐसा BOILER है जो मूव करता है। इसके बाद देखिए कॉर्निश में भी को आ रहा है, कॉर्निश, कॉर्निश जो है वो ऑपरेटिंग एट पच्चीस बार, पच्चीस बार प्रेशर पे ये ऑपरेट करता है। इसके बाद देखिए Scotch marine boiler, Scotch marine boiler भी फ्रेंड मूवेबल BOILER है। इसके बाद देखिए Valcon boiler, simple vertical boiler, ये सब है फ्रेंड फायर ट्यूब BOILER के एग्जाम्पल। अब देखते हैं वाटर ट्यूब BOILER के एग्जाम्पल। सबसे पहला एग्जाम्पल है Babcock's cock and coil cocks, दूसरा में है स्टीरलिंग, तीसरा में है लेमोंट, चौथा में है लोफलर या फिर यारो, पांचवा में है बेंसन, बेंसन को वंस थ्रो BOILER भी बोला जाता है फ्रेंड। इसके बाद वेलॉक्स BOILER है जो कि वाटर ट्यूब BOILER है। अब देखिए ऊपर में जो था फ्रेंड की मतलब जो ट्यूब के अंदर क्या है और ट्यूब के बाहर क्या है उसके अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन। अब देखिए according to number of tube, कितने नंबर ऑफ ट्यूब है इसमें उसके अकॉर्डिंग सिंगल ट्यूब BOILER और मल्टी ट्यूबल ट्यूबलर BOILER मतलब क्लासिफिकेशन होता है। तो इसमें सिंगल ट्यूब BOILER में ओनली वन फायर ट्यूब और वाटर ट्यूब BOILER इसमें मतलब इसमें ट्यूब रहेगा BOILER में। एग्जाम्पल है सिंपल वर्टिकल BOILER और कॉर्निश BOILER. याद रखिएगा, पूछ दिया जाएगा कि Cornish boiler single tube boiler है या फिर मल्टी ट्यूबल ट्यूबलर BOILER है। इसमें देखिए टू और मोर फायर ट्यूब या फिर वाटर ट्यूब रहेगा। इसके इसमें एग्जाम्पल इसको इस सबको छोड़ के जितना भी है, Lancashire, locomotive boiler, Cochran, Babcock, Wilcox boiler, E T C. इसके बाद देखिए according to method of circulation of water and steam, तो मतलब जैसे सर्कुलेशन ऑफ वाटर और स्टीम किस तरह से हो रहा है, नेचुरली सर्कुलेशन BOILER हो रहा है या फिर फोर्स सर्कुलेशन हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग बांटा गया नेचुरल सर्कुलेशन BOILER और फोर्स सर्कुलेशन BOILER. देखिए इसमें इसमें क्या होता है, circulation is by natural convection current. इसमें जो होता है नेचुरली कन्वेक्शन के कारण करंट फ्लो होता है, मतलब <clears throat> उसमें जो एयर सर्कुलेट होता है। इसका देखिए circulation of water, sorry water या स्टीम इसमें सर्कुलेट होता है। सर्कुलेशन ऑफ वाटर और steam by centrifugal pump driven, मतलब सेंट्रीफ्यूगल पंप लगा देते हैं ताकि जल्दी जल्दी वो फ्लो करे, बाय सम एक्सटर्नल पावर, इसलिए इसको बोलते हैं फोर्स्ड। अब इसको याद कैसे करना है, इसका एग्जाम्पल को कैसे याद करना है फ्रेंड, तो इसमें देखिए example Lancashire boiler, Babcock and Wilcox boiler E T C.
इसमें देखिए फ्रेंड आपको एक ट्रिक याद रखना है, एल लब लब। जैसे कि आप लोग अगर वॉलीबॉल खेलते होंगे तो सबसे पहले उसमें बोलते होंगे लब लब, जो पहला पॉइंट होता है वो लब लब के लिए होता है। तो इस तरह के एल बी एल भी याद रखिएगा। तो एल से देखिए लेमोंट BOILER हो गया, बी से बेंसन BOILER हो गया, एल से लोफलर BOILER हो गया और भी से वैल्कन BOILER हो गया। तो ये सब BOILER केवल फोर्स सर्कुलेशन BOILER है, बाकी इन सबको छोड़ के सारा का सारा नेचुरल सर्कुलेशन BOILER है। इसके बाद देखिए अकॉर्डिंग टू यूज, मतलब कैसे यूज कर रहे हैं, स्टेशनरी है कि मोबाइल मतलब मूवेबल है। तो देखिए स्टेशनरी मतलब do not move one place to another, और मोबाइल में those boiler which move one place to another. Example है इसका फ्रेंड लोकोमोटिव और मरीन BOILER. तो ये सबको छोड़ के जितने भी BOILER आते हैं वो स्टेशनरी में आते हैं। तो देखिए फ्रेंड मैंने जितना मुझे आता था वो इतना बता दिया मैंने BOILER के बारे में। अब अब BOILER के बारे में दो और टर्म है फ्रेंड जो कि काफ़ी एग्जाम में पूछे जाते हैं। दो टर्म है फ्रेंड, BOILER Mounting और BOILER Accessories। तो BOILER Mounting में सबसे पहले आपको समझना है फ्रेंड, जहाँ पे भी BOILER की सेफ्टी के बारे में बात है, सेफ्टी ऑफ BOILER, तो वो, वो टर्म हो मतलब BOILER Mounting में आएगा। और जहाँ भी BOILER का जो इफिशियंसी बढ़ाने का काम में आएगा वैसा पार्ट जो कि इफिशियंसी बढ़ाएगा BOILER का, उसको बोलेंगे BOILER Accessories। तो इसमें देखिए एग्जाम्पल जितने भी वाल्व होंगे फ्रेंड वो सारे सेफ्टी, सेफ्टी में मतलब इसमें BOILER Mounting में आएंगे। जैसे कि एग्जाम्पल में safety valve, feed check valve, fusible plug, blow up cock, pressure gauge, water level indicator, stop valve, ये सारे एग्जाम्पल हैं वाटर माउंटिंग के। और वाटर एस, सॉरी BOILER Mounting के और BOILER Accessories के एग्जाम्पल देख लीजिए। <clears throat> वैसा अब मैंने आपको क्या बोला कि इफिशियंसी इसमें बढ़ाएगा, तो देखिए एयर प्री हीटर, कहीं ना कहीं लग रहा है एयर का प्री हीट करके एफिशिएंसी बढ़ा सकता है। Super heater, economiser, feed pump, steam separator, ये सब आएंगे BOILER Accessories में। और काफ़ी क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि इनमें से चार ऑप्शन दिया जाएगा, इनमें से कौन सा BOILER Accessories नहीं है, चार ऑप्शन दिया जाएगा, इनमें से कौन सा BOILER Mounting नहीं है, इस तरह करके पूछा जाता है फ्रेंड। इसके बाद देखिए और एक क्वेश्चन जो आया था JSSC JE में, देखिए rate of steam generation in water tube boiler in comparison to fire tube boiler is. तो अभी मैंने आपको बताया कि कहीं ना कहीं वाटर ट्यूब BOILER अच्छा होता है, ज़्यादा इफिशियंसी होता है, तो कहीं ना कहीं फायर ट्यूब BOILER से ज़्यादा आपको स्टीम जनरेट करेगा, तो मोर होगा इसका। तो ये थी फ्रेंड मतलब इस शॉर्ट, शॉर्टकट में आपको BOILER का एक आइडिया लगाने के लिए, ताकि आप कोई भी क्वेश्चन इसमें टच कर सकते हैं, हिट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching the video.